आने वाले समय में GTL Infra कहां पर momentum continue करता हुआ नजर आएगा उसके बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले बता दू कल के दिन GTL Infra gap up के साथ open होगा या gap down ये चीज़ जानना है तो आप लोगों को हमारे टेली ग्राम चैनल से जुड़ना होगा टेली ग्राम चैनल का लिंक description में दिया हुआ है आप चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर GTL Infra के सबसे पहले daily time frame पे चलके daily time frame पे GTL Infra किस तरीके से momentum continue कर रहा है अभी देखो कि daily time frame पे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि GTL Infra के लिए एक रुपे 20 पैसे का जो level था जहाँ पर GTL Infra multiple time आके आप लोगों के सामने यहाँ पर support बनाता हुआ नजर आ रहा था उस level को GTL Infra ने break कर दिया है अभी GTL Infra कहाँ पर कोसिस कर रहा है उसके बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पर थोड़ा सा अगर चार्ट को zoom out करेंग तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि GTL Infra near about 1.40 पैसे के आसपास यहाँ पर market आया था और इसी level पे आकर resistance फेस किया था 1.40 पैसे और 1.50 पैसे के आसपास आकर market ने यहाँ पर resistance फेस करता हुआ यहाँ पर GTL Infra में हम लोगों को देखने को मिला हुआ है तो आभी चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पर GTL Infra को हम लोग किस तरीके से trade करने वाले हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर 1 hour के टाइम फ्रेम पे चलने वाले हैं 1 hour के टाइम फ्रेम पे चलेंगे तो देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दू जो लोग यहाँ पर GTL इंफ्रा को बाई करने के बारे में सोच रहे हैं वो लोग बिल्कुल भी यहाँ पर बाई नहीं करेंगे क्योंकि GTL इंफ्रा अपने resistance के आसपास आ चुका है और जिन लोगों ने यहाँ पर GTL इंफ्रा को बाई करके रखे एक रुपे के आसपास आप लोगों का stop loss आ जाना चाहिए अगर आप लोग यहाँ पर GTL इंफ्रा को काफी नीचे से बाई करके टेल करते हुए नजर आ रहे हो अभी chances क्या है कि GTL इंफ्रा यहाँ से एक रुपे 40 पैसे तक जाता हुआ आप लोगों को नजर आ सकता है तो वहाँ तक आप लोग चाहो तो GTL इंफ्रा को definitely यहाँ पर hold करके चल सकते हो टेलिग्राम चैनल से जॉइन नहीं की हो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है अगली वीडियो मुलाकात करेंगे तब तब के लिए जय हिल जय भारत